नमस्कार सर मेरा नाम राजु है अब कुछ हम बात हेल्थ पे कर लेते हैं हेल्थ एट होम अभी रक्षा बंदन गुजरा है उसके दो-तीन दिन पहले मेरी दीदी का फोन है नागल एंडेमापूर में रती है उनको सिष्ट हुआ और कफी दिनों से प्रोब्लम था मुझे पत बताया जैसे ही काला पी वो सो गई 12-13 घंटा तक सो गई और पिछले 3-4 दिन से वो सो ही नितर्चे से और उसके बाद फिर होट वाटर थेरेपी बताये एक सब्ता में वो नॉर्मल हो गई और जहां दिखाने गई थे वह तो पता ही आपको क्या बोला गया होगा ऑपरेश इन्होंने कहला बताया होट वाटर थेरेपी बताया और चंगा चंगा जब हुआ तो उसके फैमली मेंबर में चार लोग धलाम धलाम से मुर्चित होते चले गए फिवर विगरा से तीन बच्चे एक बेटी दो बेटा वो भी और एक नौकर वो भी तो इन्होंने फिर गंटी यहीं बजेगा गंटी और खेली बजीख़ तो उसी तरह कितना भी प्रॉब्लम होना तो आप को कहांघंटी बजाना मैं आपको बताता हो अभी कुछ दिन पहले एक बच्चे को फीवर आया तीन मैना से कम किवच्चे थें देर मैना को बच्चे थें फीवर एक सो इन्होंने क्या बताया इन्होंने एक अबजर्व किया था काफी सल पहले अपने घर में एक जगा आठ कुट्टे के बच्चे थे और एक बच्चे को चोट लग गया उसका टेमपरेचर बहुत ज्यादा बढ़ गया घर में कुट्टे ने जनुदिया बच्चे को अब उनको इन्हीं क्या कि कुट्टी के मम्मी ने उस बच्चे को ऐसे सटा के रग ली 6-7-8 घंटा तक और सिर्फ उनका नाक बाहर मूँ भार तो हीट एज़े मेडिसीन बोलता है उनको उनके बाद सुहर देख रहे हैं दोनों बच्चे खेल रहे हैं मम्मी और बच्चे भी दोनों इन्होंने उनको बताया कि 103 टेपरेचर बच्चे को हो गिया है तो सारे कपड़े उनको खोल दीजिए और इस तरह से अपने अंग से सटा लीजिए कि सारे सरीर उनको टच कर जाए 100% मैक्सिमम जितना टच कर सकते हैं और ऐसा दो गंटे में बच्चे ठीक होगे तो एक खो क्योंकि दूसरे के सरीर को वो जानते ही नहीं है चोटे बच्चे अब जितने भी पांस देस्ट जार लोग मुझे फॉलो करते हैं मन से फॉलो करते हैं उनको मैं बोलूँगा बच्चे कर जनम हो तो मंपी के साथ चिपका कर रखना है उनको अलग करना ही नहीं है इस यू अलग concept है जितना दूर होगा मुझे लगता है कि उतना बिमार होगा इसलिए दूर करने का concept है आपको मम्मी के पास रखना है तो बिमार होगा ही नहीं अगर होगा भी फीबर आया भी तो अपने आप चला जाएगा हीट एज मेडिसिन तो बच्चे दो घंटे के अंदर ठीक हो गए अग मैं कुछ इमर्जेंसी का चीज बता रहा हूँ जब आपको घर में ऐसा आए तो घंटी आपको कहां बजाना है वह नंबर यह है निट्रिशन अमीत कुमार नंबर यह दिया हुआ है इस पर आपको घंट ले रहा हो यह इस पर चल रहा होगा वीपी होगा इस टॉन होगा कितने विपर टुन हो सब को घ्र कर ml शान हो जाते हैं यह ज़ Guatem आप मेरे और मैं अमीत जी का फैन हुए हमारे साथ ही रहते हैं यह तो हो गया कि लंबा प्रोब्लम है यह ठीक हो सकता है दूसरा है इमर्जेंसी अभी अभी हो गया कुटे ने काट लिया सौप ने काट लिया विच्छू ने डर्स लिया एकदम खट से हट अभी हुआ यह हमारे पास चल्दीगर में है कलकता से फोन आया 75 साल के पापा जी को हर्ट अटेक आया तो उनके बच्चे ने फोन किया वीडियो कॉलिंग पे क्या करूं अमीजी ने बुला जल्दी से इतना बड़ा अधरक चवाई है अधरक खाने से क्या होता है नेट्रिक इतना ज्यादा नेट्रिक ऑक्साइट प्रडियूस होता है जहां ब्लोके फ्लोके जासा तोड़ ताड़ के बाहर निगल जाता है तो इन्होंने ठीक कर दिया इमर्जेंसी लेकिन अब उनके पापा बेट से उठी ने पा रहें नहीं उठ पा रहें तो उनके बच्चे ने फ्लाइट का टिकट किया चंडी गड़ से सीधा कलकता गए तीन-चार दिन रहे बेट से उठना चलना फिरना शुरू हो गए अपने से शॉपिंग जाना अपने से सब कुछ करना सुरू हो गए फिर से फ्लाइट का टिकट कटा के वापस आ गया है क्या आप किसी ऐसे ब्यक्ति को जानते हैं किसी ऐसे ब्यक्ति को जिसको आप फ्लाइट से टिकट कटाग बुला सकते हैं नहीं जानते होंगे अभी से जानना सुरू कर दिजिए निट्रिनिष्ट अमीत कुमार नंबर उपर दिया हुआ है यह ऐसे ब्यक्ति हैं हम तो नहीं जानते हैं कि ऐसे बेखती को इनको फ्लाइट से टिकट कटाग बुलाएंगे और भेज भी देंगे उनके पापा जो हैं बच्छे हुगे हैं कि फीवर हो गया किसी बी तरह का ममी से चीफ आप के रख दो और जानना है तो मेरा नमबर आपको याद ही है नहीं याद है तो दो बार दोड़ा लिजी ए 9929-6425 9929-64262 वीडियो अच्छा लगे तो वाट्सप इंवर्सटी में दोस्तों बीच इसी जरूर सेर करें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो लाइक एंड रुखें Thank you so much